आज मैं रेशमी कबाब बना रहे हैं अब इसको बोड़े चिकन है आभी इसको यह आदा किलो चिकन है अब इसको जार में डाल दू पी के रखी थी अभी जार में डाल दू ने अभी एक कांदा है एक कांदे को भी मैं दो कांदा है, इसको मैं जार में दाल भी पिसने के लिए, एक चमच काली मिर्च है, एक चमच नमक है, और एक चमच लाल वाली तिखी मिर्च है, अब यहरी मेर्च दाल गी है, आ यह अद्रक लसन है, यह भी दाल भी, यह लसन है, वह अद्रक था यह लसन है, और यह कोट्मी रही है, यह वूदीना है, और यह मसका है, अभी मैं इसको पीस के लाक्या आपको बताती है, रिश्मी कबाब बनने का, यह देखो, पीसने के बाद एक दौव मसके की तरह हो गया, देखें, एक दम नरा मुलाई, एक दम पसक लास, अभी इसके कबाब बना देगे, एकदम इजी है, दस मिनिट में बन जाता है देखो एकदम मुलाएम, एकदम साफ हो गया, एकदम अच्छा हो गया, नगम दौम देखे, अभी देखो, इसको ऐसा हनु पेल, कोई भी सेब दो, चपता सेब दो, भॉल सेब दो, ऐसा सेब दो में ऐसा दीज़, देखो यह आदा किलो अपने 1दअ किलो बोडलेस चिखन था, इसको देखो कितने कबाब बन गे बारा कबाब बन गए आप भी बनाओ खाओ, अच्छा लगे मेरा वीडियो सर्प्रैट करो, लाइक करो शेर कोरो, अभी मैं तन्ने को ले रही आईसा सेव दो गोल सेव दो, आपको जैसा मन में आए वैसा सेव दो बिसमिल्लाई रिमांद बस तील तील तलो तो वो अच्छे फुराए हो जाएंगे गर्मा गरम हैसमी कबाब खाओ अगर आप बनाओ खाओ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा सर्प्रैट करो, लाइक करो, शेर करो